Look, I don't think you know who you're dealing with. Mess with me and you're gonna lose! Ah! Huh? Pikachu? What?
सो, तुम जानते ही हो कि एस और पिकाचू की स्टोरी अब एंड होने वाली है और भाई हम अब कभी भी एस और पिकाचू को नहीं देख पाएंगे। पर आज हम जो बात करने वाले हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी और थोड़ा सा अपने माहौल को अच्छा करना पड़ेगा। सो, कैसे हो guys, welcome to another video जहां हम एक्सप्लेन करेंगे कि कौन है एस का रियल डैड। सो यार तुम जानते ही हो कि ऐश केचम अपने pokemon के साथ 10 साल की उम्र से ही जर्नी स्टार्ट कर बैठा है और अपने लास्ट सीरीज़ या अपन बोले कि जो फाइनल सीरीज़ हमने को देखने को मिली है जर्नीज़ वाली, सो उसमें भी वो 10 साल का ही है। लेकिन आज तक हम एक बात से बिल्कुल अनजान हैं कि भाई एस के जो डैड हैं आखिर है तो है कौन। सो तुम में से कुछ लोग कहेंगे प्रोफेसर ओक ही उसके रियल डैड हैं, पर ऐसा कहना बिल्कुल गलत होगा। हम मानते हैं उनकी माँ हमेशा प्रोफेसर ओक के लैब में रहती थी, पर इसका मतलब ये नहीं कि वो ही उसके रियल डैड हैं, क्योंकि उसकी माँ हमेशा उससे बात करने के लिए प्रोफेसर ओक के लैब में जाया करती थी। अब अगली बात कही जाए कि तुम सोचोगे टीम रॉकेट का लीडर गिवोनी, जो कि भाई उन दो बंदों को और उस बिल्ली को यानी जेसी जेम्स मियोत को हमेशा ऑर्डर देता था। सो तुम उसका सोचोगे कि वो उसका डैड है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सो हाल ही में आए एक लेटेस्ट एपिसोड में हमें दिखाया गया कि ऐश अपने डैड से फाइनली मिलता है, पर ऐसा नहीं होता है। हुआ यूं कि जब ऐश पैलेट टाउन वापस आता है अपना नया एडवेंचर शुरू करने के लिए, पर तुम कहोगे यार उसका एडवेंचर तो ख़त्म हो गया जर्नीज़ में ही, पर ऐसा नहीं है। हमें अब लास्ट 11 एपिसोड दिखाए जाएंगे उसकी फुल जर्नी का। भाई देखो जर्नीज तो कंप्लीट हो गया, पर अब उसके साथ आगे क्या होगा वो पूरा 11 एपिसोड्स में अंदर दिखा दिया जाएगा। सो ऐश पैलेट टाउन आता है और उसकी माँ उसे pokemon सेंटर पर बुलाती है। अब जब ऐश उनसे बात करता है तब वो बताती हैं कि ऐश तेरे आने से कुछ ही मिनट पहले तेरे डैड यहाँ से चले गए थे। भाई रीज़न तो नहीं बताया कि क्यों वो वहाँ से चले गए, पर ऐसा ही हुआ। और हाँ, जाते समय उसके डैड उसे एक हैट देकर गए थे जो भाई ऐश शुरुआत से पहनते हुए आ रहा है। अब भाई थोड़ी देर और रुकते तो अपने बेटे से भी तो मिल लेते। सो गाइस तुम्हें क्या लगता है ऐश के फादर क्या काम करते हैं जो उन्हें इतनी जल्दी में जाना पड़ा? क्या वो एक पुलिस हैं या कोई गैंग मेंबर, या वो भी ऐश की तरह हैं? तुम्हारे विचारों को comment बॉक्स में रख दो। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, सब्सक्राइब कर देना, ये ज़रूरी है।